फ्रेंड्स नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का welcome करता हूं आप ही के अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और आईजीटीवी नेटवर्क पर। फ्रेंड्स, हम आपके लिए लेकर आए हैं स्पेशल सीरीज़ के अंतर्गत shakun_apshakun, good omen bad omen, good signs bad sign, या यूं बोलूं लकी अनलकी, शुभ अशुभ। देखिए, शकुन अपशकुन काफ़ी बड़ा शास्त्र है और इसमें बहुत सारी चीज़ों का समावेश है। पक्षी का शकुन माना जाता है, इसके अलावा बहुत सारे शुभ अशुभ से जुड़े हुए संकेत हैं। घर के ऐसे संकेत हैं जो हमारे जीवन में बहुत बड़ी, हमारी बॉडी के कुछ संकेत हैं। आंखों का फड़कना संकेत है, ज़बान का लड़खड़ाना संकेत है, दांत का दर्द संकेत है, पक्षियों का चहचहाना संकेत है। ऐसे संकेत जो हमें भविष्य में शुभ और अशुभ की सूचना देते हैं, वही शकुन और अपशकुन है। आइए जानते हैं, आज एक बहुत खास टॉपिक को हम डिस्कस करने जा रहे हैं, काले रंग के कपड़ों का बार-बार फटना या उधड़ना शुभ है या अशुभ। अब हम काले रंग की क्यों बात कर रहे हैं? वो इसलिए कर रहे हैं क्योंकि काला रंग आज सबसे ज़्यादा प्रचलन में है। आप किसी भी पार्टी में, मैरिज में देख लीजिए, लोग एक ज़माने में काले रंग को अवॉइड करते थे, आजकल लोग काला रंग पहनना शुरू कर दिया है। हर पार्टी में, यहाँ तक कि वेडिंग में भी दुल्हन को छोड़ दीजिए अगर और दूल्हे को छोड़ दीजिए, बाकी आपको अधिकतर लोग ब्लैक में दिखाई देते हैं, है ना। तो मूलतः काले रंग के कपड़े अगर फट जाएं या उधड़ रहे हों बार बार, तो ये क्या संकेत है, ये शुभ है या अशुभ है? आइए इसके बारे में पूरी जानकारी लेंगे। देखिए, संपूर्ण ब्रह्मांड जो है ना, ये ईश्वर की संरचना है। हर वस्तु ईश्वर की बनाई हुई प्रकृति द्वारा संचालित होती है। जीवन चक्र में सुख दुख, लाभ हानि, उत्पत्ति विनाश इत्यादि सभी कर्म जितने भी हैं वो प्रकृति द्वारा ही संचालित होते हैं। प्रकृति ही हमें भूत भविष्य और वर्तमान का बोध कराकर ज्ञान देती है। इसी ज्ञान को हमारे ऋषि मुनियों ने संजोकर शकुन शास्त्र की संरचना की है। शकुन शास्त्र के अनुसार कुछ ऐसे संकेत हमें मिलते हैं जिससे हमें आने वाले दुर्भाग्य व संकट का पता लग सकता है, उसे अपशकुन कहते हैं। और कुछ ऐसे संकेत होते हैं जो हमें भविष्य की ओर, शुभता की ओर इशारा करते हैं, उसकी सफलता की ओर इशारा करते हैं, उसे शकुन कहते हैं। इस एपिसोड में हम बात करने जा रहे हैं काले रंग के कपड़ों का बार-बार फटना या उधड़ना शुभ है या अशुभ। सीधा आएंगे टॉपिक पे। देखिए, हर तरीके के कपड़े पर बुध ग्रह का आधिपत्य होता है। जितना भी सूत होता है, काता हुआ सूत या पॉलिएस्टर, किसी भी तरीके का कोई कपड़ा जो तन ढकने के काम आता है, उस पर बुध का आधिपत्य होता है। और सूत से बने हुए जितने भी कपड़े हैं, चाहे वो टेरिकॉट के हैं, पॉलिएस्टर के हैं, उन सभी पर बुध का आधिपत्य है। जितने भी वस्त्र सिलाई किए हुए हैं, यानी कि एक तो कच्चा वस्त्र जिसको आप वैसे ही तन पर ओढ़ लो, कोई धोबी हो, कोई कोई धोती हो, कोई गमछा हो, कोई लहंगा हो, कुछ भी ऐसा जिसको डायरेक्टली बॉडी पर ओढ़ा जा सकता है, वो मूलतः बुध है। और जिन कपड़ों को सिलवाने की, कटाई छटाई की ज़रूरत पड़ जाए, चाहे वो रेडीमेड कपड़े हों या सिले हुए कपड़े हों, वो शुक्र ग्रह पर उनका आधिपत्य होता है। काला रंग अर्थात ये जो रंग है काला, ये शब्द काल से शुरू हुआ है, यानी कि समय का, ये समय का रंग है। देखिए, कुछ संस्कृतियों में काला रंग नकारात्मक और अशुभ भी माना गया है। काला रंग शनि को संबोधित करता है, जहां पर सूर्य यानी कि जीवनी ऊर्जा नहीं है। इस संसार में अरबों गैलेक्सीज हैं। मैं सोलर सिस्टम की बात नहीं कर रहा हूं, ये तो एक बहुत छोटा सा सूर्य है, बहुत छोटा सा, मतलब जिसकी औकात ही नहीं उतना छोटा सूर्य है, है ना। अनंत कोटि, अनंत कोटि गैलेक्सीज हैं और न जाने कितने ब्लैक होल्स हैं, न जाने कितनी गैलेक्सीज हैं, न जाने कितने स्टार्स हैं, कितने सन हैं। और अगर हम पृथ्वी की बात करें और उस पर भी भारत की बात करें तो हम ज़र्रे का भी ज़र्रे का भी ज़र्रा सहस्त्र कोटि गुना ज़र्रा हिस्सा है। पृथ्वी इतना छोटा है, ठीक है। तो जहाँ पर सूर्य नहीं है वहाँ जीवन नहीं है, और जहाँ जीवन नहीं है वहाँ काल विद्यमान है, अर्थात अजीवन विद्यमान है, और वही अजीवन का जो रंग है वो काला रंग है। कई संस्कृतियों में काले रंग को बहुत शुभ भी कहा गया है और ज़्यादातर लोग शुभ मौक़ों पर काले रंग के वस्त्र भी पहनते हैं। जैसे जितने भी वेस्टर्न लोग हैं, है ना, या जितने भी इस्लामिक लोग हैं, वो जो मेल हैं वो शादियों पर आपको काली शेरवानी पहनते हुए मिलेंगे, काले सूट्स पहनते हुए मिलेंगे, है ना। आज के मॉडर्न युग में भारत जैसे देश में शादियों के सीज़न में भी, शादियों पर भी काले रंग के कपड़े पहनने का प्रचलन बढ़ गया है। और अगर हम दैनिक जीवन की बात करें, अमूमन रोज़ के जीवन में काला रंग ऑफिशियल ड्रेस कोड बन चुका है। एटलीस्ट पैंट्स या यूँ बोलूँ लोअर्स जितने भी हैं, चाहे वो महिलाएं हों चाहे वो पुरुष हों, ब्लैक अधिकतर पहनते हैं। अब बात दरअसल ये आती है कि काले रंग के कपड़े का बार बार फटना या उधड़ना क्या है? ये अशुभ संकेत है। जी हाँ, जिसका अर्थ है शनि खराब हो रहा है, सीधा सिंपल। काले रंग के कपड़े का बार बार फटना या उधड़ने का अर्थ है शनि और बुध के बीच में पारस्परिक अशुभ संबंध बन रहे हैं। काले रंग के कपड़े का बार बार फटने या उधड़ने का एक और अर्थ है कि शनि और शुक्र के बीच में भी पारस-, पारस्परिक अशुभ संके-, संबंध बन रहे हैं। अब अगर हम बात करें शनि करता क्या है या बुध क्या करता है या शुक्र क्या करता है, तो काल पुरुष सिद्धांत के अनुसार शनि व्यक्ति की आजीविका, कर्म, लाभ, करियर, पितृ, पिता, कर्मठता, लाभ, आय, भाई बहन के क्षेत्र को प्रभावित करता, उसका स्वामी है। कालपुरुष सिद्धांत के अनुसार शुक्र व्यक्ति का कारोबार, साझेदारी, दाम्पत्य सुख, धन का क्षेत्र इसका स्वामी है। कालपुरुष सिद्धांत के अनुसार बुध व्यक्ति का पराक्रम, छोटे भाई बहन, बड़े भाई बहन, यानी कि कुल मिला के भाई बहन, अपयश, क्रोध, रोग, व्याधि, शत्रु, पीड़ा, वाणिज्य का स्वामी है।
काले रंग के कपड़े का बार बार फटने और उधड़ने का अर्थ है पिता से संबंधों में कटुता आएगी और पिता के स्वास्थ्य में गिरावट आएगी। Point number one. Point number two, काले रंग के कपड़े का बार बार फटना या उधड़ने का अर्थ है कार्यक्षेत्र का पक्ष कमजोर रहेगा, वह कारोबार में मंदी रहेगी। काले रंग के कपड़े का बार बार फटना या उधड़ने का एक और अर्थ है कि कर्मठता में कमी आएगी, दैनिक लाभ में भी कमी आएगी। काले रंग के कपड़े का बार बार फटना या उधड़ने का अर्थ है आर्थिक क्षेत्र कमजोर रहेगा, साथ ही साथ संचित धन का नाश होगा। काले रंग के कपड़े का बार बार फटना या उधड़ने का अर्थ है भाई बहन से संबंध बिगड़ेंगे और पारिवारिक कलेश होंगे। इसका एक और अर्थ है शारीरिक पीड़ा रहेगी और सुखों में कमी आएगी और दाम्पत्य सुख में कमी आएगी। अब लास्ट, काले रंग के कपड़े का बार बार फटना या उधड़ने का अर्थ है जीवन साथी का स्वास्थ्य प्रभावित होगा और साझेदारी में मतभेद के योग बनेंगे। तो दोस्तों, आज हमने जाना सिर्फ काले रंग का कपड़ा अगर बार बार फट रहा है, उधड़ रहा है, तो वो हमें क्या संकेत देता है, इसका संकेत शुभ है या अशुभ है। कल ऐसे ही विषयों को लेकर आपसे फिर मुलाकात होगी। आज के लिए बस इतना ही, इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।